हेलो अपनिकान साहे से होन्बिल टीवी ला नागमीज एक्स्प्रेस कोईमा दे ट्राफिक सिग्नल लाइज धालीगी ना थाका खान ना चुलीगी ना से फॉर्मर सीनियर टेक कंसल्टेंट यान फोग की कौन प्रा इतो पोल जनाई से की जवा साल B.O.C. जंक्षन और T.C.P. गेत ते एक ट्राइल रन जापिछी दे भारत इलेक्ट्रोनिक्स कोईमा लागा ट्राफिक पुलीस आरो कोईमा स्मार्ट सिटी डेवलाप्मेंट लिमेटेट खान मीटिंग लोगो प्रा भारत इलेक्ट्रोनिक्स खान गे कुनबा चें सेनु के वो लोगता है ते एक ट्राइल खाय स्कूल तीसीपी गेत लागा जांक्शन दे अरो उपो डे बूसी दे इतु लाइच कान ठाक्या दिखिपावो Hornbill TV प्रा इतु लागा ऊपोर कोधा कुरीशे पुहिला ज्वास साल इतु कोहीमा Common City Development Limited कान ट्राइल रान कुरीशे वो लुन्टेर लग तीप 仔न लाएं, लाटा ला Scrाई known as Youtube горdfा में लेगात्स, लेगा काउन लेद voor FarmC लेगा लेधने सेमेट लेगाइ, लेगात्स, लेगान लग उंभा लोग लेदेच्छर एक अकशल ऑंज grieving अरो भी होन्बिल टीवी प्रा इतु उपर फॉरमर सिनियर टेक कंसल्टेंट को हीमा स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट लागा सिनियर टेक कंसल्टेंट के यंग फोकी कोन की को था कुछिए ताय पर जनाई दिया तो इतु ट्रायल रान कुरे पिछी ते ज्वासाल ज्वाइन मीटिंग एक्ता थागिशे बारत इलेक्ट्रोनिक्स कुंदु इतु ट्राफिक लाइट इंस्टोलेशन साहसे थाखन के और कोहिमा ट्राफिक पुलीस और कोहिमा स्मार्ट्टी देवलोप्मेंट्मेंट्मेंट कान इतु ज्वांद मिटिंग एक्ता रितन देपि दिशे कुछिए और वर्बली भी इमेल भी जनाई दिशे कुछिए इतो भारत इलेक्ट्रोनिक्स कान ये इतो चेंजस बना वोले और चेंजस तो बनाई दिवले लाता हंगे कोई भी इतिया तक भी इतो चेंजस नाई और कोहिमा ट्राफिक पुलीस कान परा सजेशन कुछारो लाइच कान वे इतो भी जाखांग भी जागा हंब लाग चेंज़ कुरूब लाई सजेशन कुछे भी इतो बैद बनाइच्छ रोड एलेक्ट्रोनिक्स कान ये दो चेंजस कान वे टेकप कोई आई ज्वासाल पा वे उकन्हावन करने फईला। चेलाई है कोहिमा समर्ट सिरी ए gli उत्न क taco가 certain कण्हली कोई आफिमा समर्ट सिरी ओर हो wine तरै उता का द्चाम 30 मैं Sutra Mark Sudan Grz IQ के ऱ्टे वट मुही मैं। मैं प्रूम एफिवाने उत्ता माग मोते हैं पोहिमा नर्डेस में से winds brings complete वि Ready, lawuku ठीक दो LE दो, ऊेड सेको चोड़ प्रूज को ओता रेडकी कि अे रम सेख्व को जाकी нужके हैं कि फितम साहत हैं, भीजर से रेड सेख्चा थेछाओ, शुचको फेड प्रूब्म्मी से रेड हो अधिया गर्ने मानसे होन्बिल तीवी इतु लाओ पोर, ट्राफिक लाइस लाओ पोर, अरु दूस्रा smart city लाग अलाग अलाग इतु एरियास कांदयो हुए लिए आद देड कनना नी ठाकिवा, इत्या गर्ने मानसे मोई रिपोर्टर केक्रिसे नुके हुए, विद केमरा प् पंगलोई फोहनबियो तीवी प्रणेट प्रणेट रेस हो एग न इमीडेट रसपॉंस का नए प्रॉंप्ट कोई से प्राफे मुल्चरे पारा के लिए मेराम है। अज पासिगत होके आर रहाता अनिनी ग्याता तो अनिनी से रोईं होके पासिगत होके आर रहाता तो इसमें जो वहाँ लालक से 3 कीलोमीटर लोकिमपूर का त्रव से वहँ मैं असहनर बहुत सा कववड पुलिस का गाड़ी था और हम लोंके भी था मैं तो आगे से चल रहाता मेरा पीसे का गाड़ी ही लगाई मेरा गाड़ी नहीं लगाई तो मेरे पिसे के कारू था, तो मिस्स थी, तो अनन्त बसने के लिए हैं अब लोग लग गया है उसमें सब्सक्राइब तो इनक खुनपोय में लाइन में जड़ रहता तो असनुक वो पुलिस गारी का आगे से कुई गारे आ गया तो उसका उपर में एक राइस साइड में एक स्कुटी थे तो उसको पिर असनुक ब्रेक हो गया ग हम अब लगा तो इनक खुट नहीं लगा जामें इनका बॉलेरो को भी नुक तक्र लगाए वह में बहुत सा पॉसी था पिर इनका भी कुछ नहीं लगाए ये बगवान का इच्छा था नहीं होने से बॉलेरों का जो था उसको लगना साहिए ता गारी का दिमस को टेकने से नागलन बैंबू डेवलाप्मेंट एजिन्सी ब्रा मंडे दे दुन्या पूरा लोगो दे नागलन बैंबू रिसोर्स सेंटर सोविमा दे वोल्ड बैंबू दे मनाई से इवेंटला स्पेशल गेस प्रिंसिपल सेक्टरी और डेवलाप्मेंट कमिश्ना आर रामकृष्नन बैंबू के सस्टेनबल डेवलाप्मेंट निमीदे बचाईगी ना राखे बूले लागया कोईगी न इतो दिन दो बैंबू आर्टिसन आरो क्राफ्टमें खान गे सपो सब्घाइ बंबू SHG ऑाउर 223 डेस wichtiger हुष गोड्य की पैद्ट शहां गॉज The World Bemboo Day was conceptualized by one Kamlach, Salam, he is from North East, that is Manipo, he himself. इस लिए उन 18, 2009 लिए में वैंगा बंगूर कोझे लेद बंकोग लेकलर कॉंग वेडि़ा एक नचनगा नचाल नकालान शिजल नगया टो बहली कि दिपल मेंगप पहनाओ करेदी लाफ प्या। उन ऐसाओ पुर खार्पा सब्साम करेंग को दो करेंगा आथा टोरी लाफ ज या बन्बूरिटान लेरसाथ बन्टाचार निवहन लग मेंडू आजिए लिबाणिबूर्म लिएमा सबस्टारिक समयों फिती इने किते हैं and the NBDA has made remarkable achievements to its credit and today, on this day, we express a profound gratitude to those pioneers. This organization is the brainchild of the Honorable Chief Minister Mr. Nipirio and we are fortunate that he is still here with us as a Chief Minister to guide us and lead us. Let us rededicate ourselves today with a renewed vigor and commitment to take up challenges which is expected and unexpected. World Bambu Day is a day of celebration to increase the awareness on Bambu. It is organized as a regular member set, it is organized globally by the World Bambu Organization. The World Bambu Day serves as a platform for raising awareness since the student members are here therefore the importance of Bambu also promoting its role in sustainable development, poverty education and environmental conservation. It is actually to recognize and support the bamboo cultivation or processing throughout the world. World Bambu Day is a kind of, you know, creating awareness about the diverse use of bamboo from construction to furniture, textiles to culinary applications and it emphasizes the economic potential of bamboo to the communities and to business people. Bamboo is an urban habitat for various wildlife species. Celebrating Bamboo further highlights the importance of conserving our bamboo forest for biodiversity. It encourages research and innovation in Bamboo related industries and it promotes the collaboration among government institutions, organizations and individuals to promote responsible cultivation and the use of Bamboo resources. Because of its combined strength and light weight, Bamboo is one of the most used building materials, particularly in the areas where it is found in islands, like North Eastern area, in our state also. Bamboo is an important resource to build bridges, houses, scaffolding, floor tiles, roofs and other structures. If you, we, you know, like today, we released the magazine. If you go through the magazine, if you go through the magazine, you find the various products of Bamboo. It's a beautiful, the magazine has come out very nicely. We have to congratulate the, the editorial team who brought up the, the niceness of our magazine, Bamboo magazine. I feel that student members, you have to go through the magazine and they find out the benefits and the uses of Bamboo. The Bamboo Entrepreneur Award, Bamboo Concepts, was a proprietor of the company. The company started the COVID-19 pandemic in 2021. And then, the NBDA joined the workshop. The company has done an experiment with Bamboo. The company has done an electric scooter to test the Naglen Tool Room Center. The company has done an experiment with Bamboo drone. The company has done a very good project and he has now enjoyed the project. The company has done an experience in which it is very exciting. We have to have the company and call an award for our clients. We have to have a 접ement from the office where we have to get our own award. We have to have the company and we have to have the space building. And I'm very excited. The company is NBDA, the Naglen Bamboo Development Agency. तेखन भी विशी लव एंड सपोर्ट दिया करने इतोगान एचिफ कोड़ी पाई शे अमियान ला फर्म दो बैंभू कंसेप्ट आसे अन्देन अमियान 2021 दे स्टाट कुरी शे अन्देन लोगदाउन टाइम दे स्टाट कुरी शे लाइस बाइस भी शेल जोगड़े शे शेडिल फोक बोले मियान स्टाट कुरी शे अग दिन बनाओन बनाओ लिया इन्ट्रेस्ट आग глता इतो अन्देन रॉषोर त्सटाट करी शे अधने तो पीक्स कोरीख जए जो नगुटरी सिंपनि को सुछक्सक्नीब आकच्वा निए जो नगुटरी सो टॉट रहा है ना एत प्रहिशं जो लगने को पाना season कुल अन हमला उनर्पन समी कनऊ में वक्तमेर का ओर्डोर, घजी कोछाइं। झाल आक तो आप्र फटल बेमेशे सब यहां, बन तो समीन ने से टि Koreusto कर अकी दो, करो फोरा कि डैं रोठीक, न्यूद्न। बाइसकोल एक्साइकल करें वेग्सेंटिट रिखेंगा है अब आपकविंग प्रजेक्स तो इमन भी नाए हुली भी सिंस्ट आम्यान अएलेक्टोनिक्स अण एलेक्ट्रिकल बेस बंब प्रडॉक्स कान बना है अरुण है में धिस अब आडलो अड़ौ तो अम्यान एक ता बंभु स्कोटर अल्ट्रिक कोटर नगा नगव लगुके बंभु फ्रेम शॉब तो अम्यान न टायर्स कांज गे नगया में जुब यला में दो अब तो चल वेलगें अबन बंभु फ्रेम पने लिए पने ये न reform रेख दो फ्रेम व बेंभू बहा थि जुट है, let's see if it works if government works, work is very difficult yönκαें प्रेषिप दो मेंड़े के लाख रीचे़द हाई है के चहते कर दो प्रेखे दो ख़ब जाने एक ता ओफिस दे जाये ना दिनबर कम करिना दोनी बॉल्यमों नसना अपनी कीला पैशन अपनी इंटरेस की एसे दो करिना दोनी बॉल्यमों नसे डो अपनी छोईश असे बजन मुला सजेशन दो entrepreneurship self-employment इतु हे सच्छेस कुरें आनिगमरा शुरू हो आसे कुंदु डिमांड फुल्फिल नौ तक जारी राखिबो सूदेंस कान बाहरो हाई-level inquiry committee demand कुरीगी नास आप सब जानते हैं कि यहां एनाइटी सिल्चर में जहीं क्लियर करने के बाद इंडिया के मोस्ट टॉप मोस्ट इस्टूइंट्स आते हैं जिन्हें टेक्निकली कुछ रिकॉर्मेंट कुछ फुल्फिल्मेंट की जरूरत होती है जो की इंटर्नल इंस्टिटूट के अथॉर्टी के तरफ से बाकि काफी सारे इसूस हैं जो तब तब ये सुसाइड के के केसे हुए हैं और जिनको अंजाम दिया गया जिसका रिजन यह है कि जब भी डीन एकेडमिक सर बीके रॉय सर डीन एकेडमिक रहे हैं तब तब उन्होंने कुछ ऐसे ऐलिगेशन लगा हैं स्टूडेंट पे और कुछ ऐसे स्ट्रिक्ट रूल स्टूट किए गए हैं बीना leniency लीन रिशुर दिये हुए जिसके व एसे इस्टूडेंट पर मैंटल प्रिशर काफी कफी जादे बिल्डब ब्यूप हो जाता है जिसको बिल्डब होने के व्यासे पिशली कई केसे में उनी के डीन अकैडमी के के पिरियड में यह सारे के सारे सुसाइड केसे हुए जिसका में रिक्वेस्ट है डीन अकैडमीक सर से यहां सारे स्टुडेंट भी रिक्वेस्ट करते हैं कि वह इसीच को एकसेप्ट करें और अपना रेजिगनेशन दें और जो भी कोच के खिलाफ जितने भी एलिगेशन और इंप्रॉपर इस्टेटमेंट दिये जा रहे हैं जैसे कि कुछ जगह बोला गया है कि यह चोटा मोटा मुद्दा है तो उससे रिलेटेड हम चाहते हैं कि जो भी अथार्टीज जो भी इसके इसके है वो सामने मीडिया के सामने आकर कि यह जो स्टेटमेंट उन्हों ने दिया इससे रिलेटेड माफिम आगे और सारे स्ट्रेंट से आकर के बात करें हमारा डिमांड से कि सबसे पहले हमारे भाई कोज को जस्टिस मिले उस रास्ते में जो जिन पर एलिगेशन लग रहा है दीन अकेडमिक हमारे ओ रिजाइन करें ततकाल परवाव से और हमारा एनाइटी सिल्चर एडमिनिस्टेशन इंक्लूडिंग हमारा डिरेक्टर रेजिस्टार जो भी एडमिनिस्टेशन में हैं जो भी जिस तरह के स्टेट्मेंट दिया जा रहा है इनुमन करें तीसरा दिमांड हमारा यह है कि जिस तरह से स्टूडेंट्स अक्षन लेने का डर बनाया जा रहा है कि इस पर एक्सन लिया जाएगा जो भी आगे स्टोडेश्ट में सत्यHea में खड़े而ना जाकी आगे उनका मेंडल वेल्द्स अच्छ यह going कि एक हाई लेवल कमीटी बनाई जाए जो कि इनाइटी सिल्चर में अकैडमिक रिफॉर्म्स पर बात करें और इस कमीटी में बाहर के लोग रहें हमारे कुछ स्टुडेंट्स को स्टुडेंट्स रिप्रेजन्टेटिव रहें जो इस विशाय पर बात करेंगे कि हम रूल्स प्रेशर बना हुआ है एकेडमिक एक्सेंस के कारण उसको तुरंत रिव्यू करके इमेडियेटली उस पर कुछ ऐसा स्टेप लिया जाए ताकि उनको मेंटल डिप्रेशन से बाहर निकाला जा सके और अब भी जो हमारा सबसे बड़ा डिमांड है कि हम से आकर के हमारा एड जुन्दो एक्स्ट्राओडिनरी पर्लिमेंटेरियन्स आरो बिशी लंबा लीडर्स थाकिसे कुन ब्रा कॉपरेटर फेडरलिजम उपोर दे कोथा कुरी थाकिसे सुले बढारो क्वादो जो सेवन डेकेद ते देश के बनावले बिशी मनुबा कॉंट्रिबूट कुरी से सुले क्वादो मनुबा इंडिया माती भी भारत माती इतु दो निजो लगा देश है एच्छानों के लिए अगया चेह लाग। प्रिष्टर थाप्रिशनस मेरे समय का फंडिया, आट रॉट जए कर विले नवे पर्मिनिस्टर शुट थाट थाट, जैकर उपोड़ाइन के रिका विलाउन कर दिखने लिदी पर भूहाँ लिवेशनके साथान। this is the beauty of India and I think that is what clearly comes around in most of the speeches which came and I would like to quote, Dr. Ambear Kar the P.R. Ambear Kar in the Constitution Assembly said that the Constitution is a Federal Constitution the Union is not a League of States nor in the states is the Agency of the Union deriving prowess from each other both Union and the states are created by the Constitution फिर थे लिवाद था रूजाय के बंट कर लिए लिए कर लाइबा कर लिए्यू कर लिए ठायूर प्योठक थूंट जव से एंगी दिव्ट लुजय को अजय कर ले इंट शुच इन रिएंगर कर लिएु अगाव थाभ बिदी कर लेड़ पो जय कि पूएक। टो पूच्छ extraordinary parliamentarians who we looked up to. One was honourable late Sushma Swarajji and second was she Arun Jeetlevi who constantly talk about cooperative federalism. It's not on this side or that side. Good work has to be established. So, it's all about to do a bullet in and to do a lot of work on the side of the HONBIL TV. Goodbye.